दोस्तो, WhatsApp यूजर्स के लिए एक बड़ी खबर है। ओनलाइन होने वाले साइबर स्कैम या किसी भी तरीके की गलत जानकारी वाले ग्रुप से आपको बचाने के लिए WhatsApp पर अब एक नया फीचर लॉंच हुआ है। बता दें कि WhatsApp के पहले फीचर के मुताबिक कोई भी अंजान आदमी आपको अपने साथ WhatsApp ग्रुप पर एड़ कर सकता था। लेकिन अब इस तरीकी की unwanted actions को रोकने के लिए इस प्रोसेस को थोड़ा और मुश्किल बनाने की कोशिश की गई है। WhatsApp ग्रुप स्कैम जिनमें विक्टिम को पहले तो WhatsApp ग्रुप में एड़ किया जाता था और फिर बाद में उनके बैंक अकाउंट से लाखों रुपए साफ कर दिये जाते थे। इसलिए इस तरह के fraud users से आपको बचाने के लिए WhatsApp में new features add-on किये गए हैं। अब इस जानकारी के बाद आपके मन में जाहिर तोर पर एक सवाल आया होगा कि क्या है ये नया feature और हमारे safety को ये किस तरीके से ensure कर सकता है। तो अब आपको बता दें कि इस नए feature के बाद अब अगर कोई आपको किसी group के साथ जोड़ना चाहे तो उसे और ज्यादा details देनी होगी। जैसे कि unknown users को बताना होगा कि group create कब किया गया था और group में किसी सक्ष को add करने वाला व्यक्ती कौन है। इससे लोग खुद को काफी हद तक सुरक्षित रख पाएंगे। लेकिन इस feature का फाइदा तभी मिल पाएगा जब users अपनी group privacy setting को activate करेंगे। अप update से जुड़ी ये information, WhatsApp ने अपनी frequently ask question वाले page पर post की जरिये दी है। जहां group में जोडने वाली company अब आपको वो information देगी जो company से आपको add करने से पहले भरी होगी। जिसके बाद users खुद decide कर सकते हैं कि वो group आपके लिए safe है या नहीं। और अगर आपको group में किसी भी तरीके का scam, misguidance या misinformation दिखती है तो आप खुद को group से remove भी कर सकते हैं। तो कैसी लगी WhatsApp अपडेट से जुड़ी ये जानकारी हमें comment box में जरूर बताएं।